Hello students, मैं हूँ पूजा महता और यहाँ पर आज मैं अपने YouTube चैनल Study Netic पर आपको कुछ बताने के लिए आई हूँ पिछले 2 सालों से मैं YouTube पर काम कर रही हूँ और आप लोगों का मुझे बहुत सारा प्यार मिला है Class 11th and Class 12th की Business Studies and Accountancy पढ़ाती हूँ जिसे बच्चे बहुत ही अच्छे से देखते हैं कई बार बच्चे बोलते हैं कि मैडम जो आप पढ़ाती हैं उसके PDF हमको प्रोवाइट करा दीजिए मैं उनसे प्रामिस भी कर चुकी हूँ कि बहुत ही जल्दी मैं इसके PDF प्रोवाइट करा दूँगी तो आज यहाँ आपके लिए एक बहुत ही अच्छी नियूज लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको मेरे एप Study Netic के बारे में बताने वाली हूँ यहाँ पर मैं अपना खुद का एप लाउंच कर रही हूँ Study Netic जिसे आप Play Store से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं इसे कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी लेकिन आप यहाँ पर Class 11 की Business Studies and Accountancy TS Grewal के New Edition के Solutions को आसानी से Purchase कर सकते हैं साथी साथ Class 12 की Business Studies and Accountancy के Solutions को आप Purchase कर सकते हैं अब यह Purchasing Amount कितना होगा बहुत ही Minimum मैंने Amount रखा है और Each Chapter के हिसाब से Amount रखा है क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिने कुछ Chapter tough लगते हैं and कुछ Chapter easy लगते हैं तो जरूरी नहीं है कि आप पूरा Course Purchase करें आप Each Chapter को भी Purchase कर सकते हैं Business Studies के लिए मैंने Price रखा हुआ है 2.99 Each Chapter का जिसे आप 100 उपीस डिसकाउंट के साथ 1.99 में Purchase कर सकते हैं साथी साथ Accountancy का Price मैंने रखा है 3.99 जिसे आप 2.99 में Purchase कर सकते हैं यह जो मैं Purchasing बता रही हूँ वो Each Chapter की Purchasing बता रही हूँ यदि आप Whole Course नहीं Purchase करना चाते हैं और सिर्फ किसी Chapter के Notes को Purchase करना चाते हैं किसी Chapter के Solutions को Purchase करना चाते हैं उसके Question Answer को Purchase करना चाते हैं तो आप उसे आसानी से Purchase कर सकते हैं इसमें आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको मेरा Study Netic app को कैसे डाउनलोड करना है तो आप मेरे साथ देखते जाएए सबसे पहले आपको Play Store पर चले जाना है और यहाँ पर लिखना है Study Netic ठीके किसी तरह का कोई Space नहीं देना है उसके बाद जब आप इसे सर्च करेंगे तो देखिया यहाँ पर आपको Study Netic का एप दिखाई देगा इस तरह से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है इसे ओपन कर लीजिएगा लॉग इन विद वाटसिप कीजिएगा और सभी notification को allow कर दीजिएगा ताकि जब भी कोई मैं नया PDF अप्लोड करूँ उसका notification आपको मिल जाए तो यहाँ पर देखिये इस तरह से मेरा interface दिखाई देगा यहाँ पर यदि आप click for YouTube लिंक करेंगे तो आप direct YouTube के link पर पहुँच जाएंगे इसके बाद देखिये यहाँ पर tile बनी हुई है Class 11 की tile को आप जैसे ही click करेंगे तो देखिये यहाँ पर Class 11 के अभी तक जितने भी मैंने chapter मेरे YouTube चैनल पर पढ़ाएंगे उन सभी की PDF available है जिसे आप click करके आराम से इसे purchase कर सकते हैं इसी तरह से Class 12 का भी है जितने भी मैंने chapter अपने YouTube चैनल पर पढ़ाएंगे वो सभी यहाँ पर available रहेंगे इसके बाद MCQs, PYQs भी available बहुत ही जल्दी हो जाएंगे आपको free videos इसका कोई charge नहीं है सारे videos मेरे YouTube चैनल पर and मेरे app पर बिल्कुल free है आपको videos देखने का कोई charge नहीं देना होगा इसके बाद आजाएंगे all courses, सभी courses यहाँ पर Class 11 के and Class 12 के आप ले सकते हैं इसके बाद रहेगा हमारे पास sample paper जो बहुत ही जल्दी मैं आपको provide कराऊंगी and सबसे important यहाँ पर मैंने doubts के लिए एक Google form बनाया है जिस पर आप अपने doubts लिख कर मुझे भेज सकते हैं अपना email ID जरूर डालिएगा तभी मैं उसका answer कर पाऊंगी तो इस तरह बच्चों आप मेरे app को जरूर download कीजेगा बहुत ही minimum pricing रखी है मैंने तो आप इस app से PDF को purchase कर सकते हैं कोई भी doubt हो तो वो मुझे direct send कर सकते हैं और मुझे support कर सकते हैं तो मेरे app को जरूर download करना